नमस्कार दोस्तों, इस सेशन में हम इंडियन Polity का वीकली करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। ये हमारा वीकली करंट अफेयर डिस्कशन का वीकली शेड्यूल और ये हमारा जीएस की लाइव क्लासेस का डेली का शेड्यूल। शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक स्टेट PCS की लाइव क्लासेस चलती हैं और शाम को छः बजे से आठ बजे तक UPSC की लाइव क्लासेस चलती हैं। आइए देख लेते हैं हम आज कौन कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास केवल दो ही टॉपिक हैं, एक है विशेषाधिकार से संबंधित, एक है अल्पसंख्यक से संबंधित। इसमें हम देखेंगे विशेषाधिकार क्या है, न्यूज में क्यों है, और अल्पसंख्यक से संबंधित अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया है, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो आइए चलते हैं हम आज के अपने पहले टॉपिक पर। हमारा आज का पहला टॉपिक है सांसदों का विशेषाधिकार। यह चर्चा में इसलिए है क्योंकि कांग्रेस पार्टी के एक सांसद को ईडी के द्वारा सम्मन भेजा गया जबकि सत्र चल रहा था। तो उन सांसदों उन सांसद ने कहा कि हमारे विशेषाधिकार का हनन हुआ है, सत्र चलने के दौरान हमको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। तो इससे संबंधित राज्यसभा के सभापति ने कहा है कि अगर सत्र चल रहा है तो सांसदों को उनके आपराधिक मामलों में गिरफ्तारी से उन्मुक्ति प्राप्त नहीं होगी। मतलब सदन चल रहा है तो भी सांसदों को आपराधिक, अगर उनमें आपराधिक मामले दर्ज हैं तो उनको गिरफ्तारी से कोई भी छूट प्राप्त नहीं होगी। साथ ही कानून प्रवर्तन एजेंसियों के द्वारा जारी सम्मन से बच नहीं सकते हैं। अगर कोई सम्मन जारी किया गया है तो उनके सामने पेश होना पड़ेगा सांसदों को। इस आपराधिक मामलों के संबंध में उनको विशेषाधिकार प्राप्त नहीं है। आइए देख लेते हैं कि हमारे संविधान में क्या प्रावधान, विशेषाधिकार से संबंधित कौन-कौन से प्रावधान हैं। अनुच्छेद 105 में एक प्रावधान है जो कि संसद के सदस्यों को, राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों को प्राप्त है 105 में, और 194 में राज्य विधानमंडल के सदस्यों को, यानी कि सभी राज्यों के जो विधायिकाएं हैं उनको विशेषाधिकार से संबंधित जो अधिकार दिए गए हैं वो अधिकार दिए गए हैं 194 में। और केंद्र सरकार को या कि लोकसभा के जो लोकसभा या राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनको 105 में विशेषाधिकार का प्रावधान किया गया है संविधान में। तो अगर ये क्वेश्चन में आए कि विशेषाधिकार से संबंधित प्रावधान मूलतः भारतीय संविधान में नहीं है तो यह गलत है। मूल रूप से संविधान के अनुच्छेद 105 और एक सौ चौरानवे में विशेषाधिकार से संबंधित प्रावधान है। अब इसमें ये देख लेते हैं कि ये प्रावधान किस किस को हैं। इसमें मेन बात ये है कि जिसमें क्वेश्चन फंसा सकता है कि इसमें समितियों में भाग लेने वाले व्यक्तियों को भी विशेषाधिकार प्राप्त है। इसमें ये अलग से क्यों लिखा गया कि सब समितियों में भाग लेने वाले व्यक्तियों को विशेषाधिकार प्राप्त है। जैसे महान्यायवादी और केंद्रीय मंत्री, इन दोनों का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि महान्यायवादी ये लोकसभा या राज्यसभा में किसी का सदस्य नहीं होता, लेकिन इसको अनुमति होती है बैठने की लोकसभा या राज्यसभा में, उसके समितियों में भाग लेने की इसको अनुमति होती है महान्यायवादी की कि और केंद्रीय मंत्री को, केंद्रीय मंत्री इसलिए आप सोचते होंगे केंद्रीय मंत्री वही बन सकता है जो कि सांसद हो।
ऐसा निश्चित नहीं है। आप अगर गवर्नमेंट चाहे तो किसी को भी उठा के मंत्री आपको भी बना सकते हैं, आप मंत्री बन जाएंगे, छः महीने के लिए आपको मंत्री बना दिया जाएगा, छः महीने के अंदर अंदर चुनाव आपको जीतना पड़ेगा। लेकिन छः महीने के लिए तो ये सांसद ही, ये सांसद नहीं है ना, कॉमन आदमी ही है अगर ये चुनाव नहीं लड़ा है। इसीलिए इसमें दो इसमें दिए गए हैं अपवाद कि महान्यायवादी और केंद्रीय मंत्री संसद सदस्य न होते हुए भी इनको विशेषाधिकार के अधिकार प्राप्त होते हैं। ये महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा। अब देखते हैं उनको कौन से अधिकार दिए गए हैं, मतलब किस अधिकार को विशेषाधिकार कहा गया है। उनको ये अधिकार है कि दीवानी मामलों में अगर सत्र या समिति की बैठक चल रही है तो बैठक शुरू होने के 40 दिन पहले और समाप्त होने के 40 दिन बाद तक उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। दीवानी मामलों में, केवल और केवल दीवानी मामलों में, क्रिमिनल मामलों में नहीं। सत्र समिति की बैठक से 40 दिन पहले और बैठक खत्म होने के 40 दिन बाद तक गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अब इसमें हमको ये नहीं समझ में आया है कि 40 दिन पहले का तो चलिए ठीक है कि अगर सत्र चलने के पहले गिरफ्तार कर लेंगे तो उनके मतलब कानून बनाने की या कि उनका जो भी कार्य करने में क्षमता में उनमें बाधा उत्पन्न होगी, लेकिन अगर 40 दिन बाद की शर्त क्यों रखी गई है हमको ये नहीं समझ में आया। इसका अगर कोई लॉजिक आपको पता हो तो आप कमेंट करिएगा कि 40 दिन बाद की उन्मुक्ति उनको क्यों दी गई। 40 दिन पहले का तो समझ में आ गया है। अब ये अधिकार उनको इसलिए दिए गए हैं ताकि उन वे अपने कार्यों को प्रभावी ढंग से निर्वहन कर सकें। वही बत, बत, बात आपको बताया कि 40 दिन पहले वाला तो ठीक है कि वह अपने कार्यों को प्रभावी रूप से निर्वहन कर सकें, लेकिन 40 दिन बाद वो तो अपना निर्वहन कर चुका ना, सत्र समिति बैठक खत्म हो गई, अब उसका क्या काम, तो उसको तुरंत गिरफ्तार कर लेना चाहिए अगर आपराधिक मामले उसमें दर्ज हैं। लेकिन उसको 40 दिन बाद क्यों छूट दी गई है, ये इसका लॉजिक समझ में नहीं आया है। अब इन विशेषाधिकारों का हम महत्व देख लेते हैं, क्या महत्व है विशेषाधिकारों का। एक तो सांसदों और विधायकों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इससे सुनिश्चित होगी। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ऐसे सुनिश्चित होगी, आप देखते होंगे कि वो कुछ भी कहते रहते हैं, किसी को भी कोई भी इल्ज़ाम लगाते रहते हैं, लेकिन अगर संसद सत्र चल चल रहे सत्र में सत्र में और संसद भवन में अगर उन्होंने कोई भी ऐसी बात कही है कि किसी का अगर मानहनन हो रहा है तो उस पर केस दर्ज नहीं किया जा सकता। इसके अंदर इनको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंदर उनको छूट मिलती है। सदन में घटित किसी मामलों में मुकदमेबाजी से उनको सुरक्षा है। आप देखते होंगे चेयर फेंक देते हैं, जाके कूदने लगते हैं चेयर के सामने और कागज़ वगैरह फाड़ के किसी के भी ऊपर फेंक देते हैं, उसमें आप उनके ऊपर कोई भी मुकदमा नहीं दर्ज कर सकते हैं। सांसदों और विधायकों की प्राधिकार, गरिमा और सम्मान को बनाए रखने में मदद मिलती है विशेषाधिकारों को प्राप्ति के द्वारा। और ये तो आपको बता बता ही चुके हैं कि कामकाज को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है। सांसदों और विधायकों के कामकाज को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है विशेषाधिकार।
इससे संबंधित दो अनुच्छेद हैं, इनको याद रखिएगा, 105 और 194। आइए चलते हैं हम आज के अपने अगले टॉपिक पर। हमारा अगला टॉपिक है अल्पसंख्यक। यह न्यूज में इसलिए है क्योंकि किसी ने पिटीशन डाली थी कि अल्पसंख्यकों को जिलेवार तरीके से उनकी पहचान की जाए, यानी कि हर ज़िले में ये पहचान की जाए कि इस ज़िले में कितने अल्पसंख्यक हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने अल्पसंख्यकों की पहचान, जिलेवार अल्पसंख्यकों की पहचान करने वाली याचिका को खारिज कर दिया है, इसलिए यह न्यूज में था। अब हम देख लेते हैं कि भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को क्या दर्जा प्राप्त है, उनको क्या अधिकार दिए गए हैं। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यक शब्द की कोई व्याख्या नहीं, कोई परिभाषा नहीं है। ये एक टर्म है, इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। इसको फाइव स्टार रेटिंग से आप याद रखिए। ये टर्म बना के एग्जाम में पूछ सकता है कि भारतीय संविधान में अल्पसंख्यक को परिभाषित किया गया है, कोई भी फर्जी अनुच्छेद दे सकता है, लेकिन उनको परिभाषित नहीं किया गया है भारतीय संविधान में। और उन, लेकिन भले उनको परिभाषित नहीं किया, लेकिन उनको अधिकार देता है। अधिकार संबंधित तीन अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद तीस और अनुच्छेद तीन सौ पचास बी। अनुच्छेद उनतीस कहता है कि उनके हित, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करेगा स्टेट, राज्य, राज्य या कि आप राज्य में से आप देश समझ सकते हैं कि देश हितों का संरक्षण करेगा। किसके हितों का संरक्षण? अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करेगा। और उनके हित कौन कौन से होते हैं? जैसे उनकी भाषा, बोली, लिपि, संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार दिया जाएगा। उनकी अगर कोई विशिष्ट भाषा है, विशिष्ट लिपि है अल्पसंख्यकों की, तो उन्हें सुरक्षित रखने का अधिकार देगा। आप ये जानते होंगे कि भारतीय संविधान दो प्रकार के अल्पसंख्यकों को मान्यता प्रदान करता है, एक भाषाई अल्पसंख्यक और एक धार्मिक अल्पसंख्यक। भाषाई अल्पसंख्यक और धार्मिक अल्पसंख्यक। तो भाषाई अल्पसंख्यक में भाषा, बोली और लिपि को सुरक्षित रखने का अधिकार दिया जाता है। अनुच्छेद तीस में शिक्षण संस्थानों की स्थापना करना और उनका प्रशासन करने का अधिकार उनको अल्पसंख्यकों को दिया गया। जैसे आप देखते होंगे मुस्लिम को अल्पसंख्यक का दर्जा प्राप्त है, वो अपने मदरसे स्थापित करते हैं और वहाँ पे अपने ही अनुरूप टीचर वो नियुक्त करते हैं। तीन सौ पचास बी कहता है भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति करना। भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए, इसमें ये याद रखिए कि भाषाई अल्पसंख्यकों की बात करता है, विशेष अधिकारी की नियुक्ति, राज्य विशेष अधिकारी की नियुक्ति करेगा सिर्फ और सिर्फ भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए, ना कि धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए। ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अनुच्छेद तीन सौ पचास बी धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति की बात नहीं करता है, यह केवल और केवल भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति की बात करता है, अनुच्छेद तीन सौ पचास बी, इसको याद रखिएगा।
अब देख लेते हैं कि संविधान में भले उनको परिभाषित नहीं किया गया है, लेकिन केंद्र सरकार राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन और पारसी को अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक घोषित किया गया है। इसमें इसमें इतने जो दिए हैं सिर्फ इन्हीं को अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक घोषित किया गया, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन और पारसी, यही अल्पसंख्यक घोषित हैं। अगर इसमें कोई और धर्म आ जाता है तो उनको अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक की लिस्ट में शामिल नहीं किया गया है अभी तक। अल्पसंख्यक घोषित करने का अधिकार केंद्र व राज्य दोनों को है। ये 2002 का एक मामला है, आगे इसको देखेंगे। ये याद रखिएगा, अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक घोषित करने का अधिकार केंद्र सरकार व राज्य सरकार दोनों को है। इस मिथ में न रहिएगा कि सिर्फ केंद्र सरकार ही अल्पसंख्यक घोषित कर सकती है। इसका एग्जाम्पल क्या है कि एमपी और दिल्ली में, मध्य प्रदेश और दिल्ली में जैन समुदाय को अल्पसंख्यक घोषित किया गया है। शेष राज्यों में वह बहुसंख्यक हैं। जैसे यूपी, राजस्थान वगैरह में जैन लोग, जैन को अल्पसंख्यक घोषित किया गया है, अल्पसंख्यक समुदाय में शामिल हैं। लेकिन एमपी और दिल्ली में जैन समुदाय को अल्पसंख्यक माना गया है, बहुसंख्यक नहीं, ये अल्पसंख्यक है एमपी और दिल्ली में। अब देख लेते हैं कुछ मुद्दे जो कि एग्जाम में पूछ सकता है कि अल्पसंख्यक से संबंधित कौन-कौन से आ, मतलब मामले हुए हैं। दो मामले हुए हैं, एक है उन्नीस सौ अंठावन का केरल शिक्षा विधेयक मामला जो कि सुप्रीम कोर्ट में केस गया था, और दूसरा है टी एम पाई मामला 2002 का, ये जो अभी ऊपर बात कर रहे थे। केरल शिक्षा विधेयक मामला क्या है कि ये ये मामला लेके गए थे सुप्रीम कोर्ट में कि अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यकों की जो जन गणना है वह ब्लॉक या जिला स्तर पर की जाए। उनको किसी कोई व्यक्ति अल्पसंख्यक या है है या नहीं, उनको ब्लॉक स्तर पर पहचाना जाए। मान लीजिए दस लोग हैं, उसमें से अगर दो मुस्लिम हैं एक ब्लॉक में, तो उनको अल्पसंख्यक घोषित किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया था कि ब्लॉक या जिला स्तर पर हम अल्पसंख्यक का को पहचान पहचानने का दर्जा नहीं दे सकते हैं। ऐसा ही एक मामला आया था 2002 में, टीएम पाई मामला इसका नाम है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह माना था कि भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक निर्धारण राज्य को इकाई मानकर किया जाता है, ना कि पूरे देश को। ये याद रखिएगा, 2002 का मामला है टीएम पाई मामला, जिसमें कहा गया है कि भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक को अगर निर्धारण करना है तो उसके लिए निर्धारण की इकाई होगी राज्य, ना कि पूरा का पूरा देश। इसी को आधार बनाकर मध्य प्रदेश और दिल्ली सरकार, मध्य प्रदेश और दिल्ली राज्य ने जैन समुदाय को अल्पसंख्यक का दर्जा दिया था। आज हमारे पास इतने ही टॉपिक थे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching.